हेलो जी, हेलो जी, हेलो जी। तो सबसे पहले तो मैं तहे दिल से आप लोगों से माफ़ी मांगना चाहता हूँ because इस चैनल पे मैंने लास्ट पता नहीं कब डाला था, ऑलमोस्ट एक महीने के ऊपर हो गया, तो I am very very sorry. But क्या करूँ यार, थोड़ा लाइफ बनाना है, थोड़ा करियर अभी बनाना है because I am at a stage जहाँ पे either you make it और you break it. और यूट्यूब एक ऐसी चीज़ है जो मैं लाइफ टाइम आगे कर सकता हूँ, बट अभी करंटली मैं अपने बिजनेस पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहा हूँ। And yes, YouTube is also part of my career, but अभी के लिए मैं यूट्यूब पे इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा हूँ, इसके लिए I am not able to upload, but I will, I promise मैं अभी से चालू करूँगा अपलोड करना। एंड आज का जो video ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। पहले मैंने सोचा नहीं था कि मैं ये वाले टॉपिक पे एक video बनाऊंगा, बट हफ्ते में जो कुछ भी हुआ है मेरे साथ, मैं समझ गया हूँ कि you know Instagram पे अभी क्या चीज़ चल रही है। मैंने मैं नहीं बोलूँगा कि मैंने एल्गोरिथम क्रैक कर लिया है, लेकिन कुछ हद तक मैं समझ गया हूँ कि क्या चीज़ you know viral content है, क्या चीज़ वायरल कंटेंट नहीं है। तो अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो कर रहे हो, my Instagram I D is at the rate A M A triple N J I N. अगर नहीं कर रहे हो तो अभी जाके फटाफट फॉलो करो, अगर कर रहे हो तो ये लो पप्पी, ठीक है। आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की होगी कि लास्ट ऑलमोस्ट दो साल से ना मैं मिनी vlogs बहुत ज़्यादा बना रहा हूँ। अगर आप मेरे पेज पे भी देखो ना, majority of the videos are either mini vlogs या फिर अगर मैं कोई जर्नी पे जा रहा हूँ तो वहाँ का थोड़ा बहुत मैं क्लिप्स वगैरह इधर उधर करके मैं डाल देता हूँ। एंड I have seen कि मेरे कई सारे मिनी vlogs एक्चुअली वायरल गए हैं। एक तो 1.5 मिलियन पे है, बट ये चीज़ है ना 2020 और 2021 और 22 के मैं बोलूँ मिड तक ये अच्छा खासा चला था, जून जुलाई तक। बट उसके बाद से मैंने जितने भी मिनी vlogs डाले ना वो नहीं चले, because again वो सैचुरेशन ऑफ the market आ गया है मिनी vlogs में, और बहुत सारे लोग मिनी vlogs बना रहे हैं वही सेम टाइप का कंटेंट डाल डाल के डाल डाल के। तो अभी ऑडियंस भी जो है ना वो भी इस जोन में आ गई कि यार बस यार अब और कितना तुम वही चीज़ बार बार डालोगे। बट लास्ट दो महीने में I would say एक चीज़ नोटिस की है कि जब से मैंने कॉन्टेंट में थोड़ा सा बदलाव किया है, मेरे व्यूज थोड़े से बढ़ने शुरू हो गए थे from the first video itself. For example मैंने ये वाला एक video डाला था, आप पहले वो video देखो। तो ये वाला जो video है पर्टिकुलरली, ये जैसे ही मैंने डाला एक या डेढ़ घंटे में I would say इस पे दस हजार व्यूज हो गए और इतने ज्यादा शेयर्स होने लग गए कि I understood कि हाँ चलो ये चीज मेरी चल रही है, because it was thirty first of December जब मैंने ये चीज डाली थी एंड बहुत सारे शेयर्स आए। प्लस मेरे को इस पर्टिकुलर video पे बहुत सारे लोगों ने फॉलो करना भी शुरू किया, ठीक है। तो अब मैंने सोचा कि यार थोड़ा ऐसा टाइप का कंटेंट बनाना शुरू करते हैं जो थोड़ा रिलेटेबल हो, थोड़ा फनी हो। तो मैंने ऐसे ही दो चार ऐसे वीडियोस डालने शुरू किए, तो कुछ चले कुछ नहीं चले। और I guess दो दिन पहले और एग्जैक्टली दो या ढाई दिन पहले मैंने एक video डाला, क्योंकि मैंने ये नया वाला माइक लिया तो मेरे दिमाग में एक अलग से कंटेंट आया कि यार ऐसा ट्राई करके देखते हैं। और वो video, I am not even kidding, वो एक दिन में हंड्रेड के क्रॉस कर दिया भाई। एक लाख व्यूज चौबीस घंटे के अंदर, अठारह उन्नीस घंटे में एक लाख व्यूज क्रॉस कर दिया। उसको कुछ हजार शेयर्स मिले और ढाई सौ तीन सौ लोगों ने उसको सेव किया। देखो अगर हम वायरल मटेरियल की बात करें तो बहुत सारे क्रिएटर्स के लिए ये चीज़ वायरल नहीं होगी, बट मेरे लिए ये बहुत ज़्यादा वायरल था, क्योंकि सी the insights, आप जैसा देख सकते हो कितने सारे नॉन फॉलोअर्स को ये video पहुंचा। और ऐसा भी नहीं कि मैं कोई ट्रेंड कर रहा हूँ इसके अंदर, या फिर मैं कोई लिप सिंक कर रहा हूँ, या फिर you know मैं कोई नाच गाना कर रहा हूँ, कुछ नहीं। एकदम ओरिजिनल कंटेंट जो मैंने देखा, जस्ट मेरे दिमाग में कुछ चीज़ आई, मैंने बनाया एंड बूम, It just went viral. So after making this reel I noticed one thing कि बहुत ज़्यादा वायरल गया, ठीक है, सौ दो सौ फॉलोअर्स बढ़े, ठीक है, after this reel went viral, लेकिन मेरे उतने ही फॉलोअर्स कम भी हुए। अब ये क्यों हुआ? बिकॉज मैंने यहाँ पे कंटेंट स्विच किया। आई हैव नोटिस कि मेरा जो फॉलोअर्स का लिस्ट है वो थोड़ा कम होते जा रहा है, but at the same time मेरे नए फॉलोअर्स भी आ रहे हैं। तो एक चीज़ मेरे को अभी ये दिमाग में बैठ गई है कि अगर मैं कंटिन्यूसली ये टाइप का कंटेंट बनाऊँ और अपनी नीश को पूरी तरीके से मैं ऐसा ही बना दूँ, ऐसे वीडियोस टाइप से बना के, बिकॉज ऐसे बहुत आइडियाज है मेरे दिमाग में, मैं कभी एग्जीक्यूट नहीं कर पाया बिकॉज मेरे को डर लग रहा था यार कि कहीं ये फनी के जगह क्रिंज ना हो जाए और लोग मेरे को मतलब अनफॉलो ना कर दे, मेरे पे हेट ना डाल दे। तुम जितना ज्यादा रिलेटेबल कंटेंट बनाओगे ना उतना ज्यादा लोग तुमको पसंद करेंगे। तो मैं आपसे वही कंटेंट बनाऊंगा मेरे Instagram पे स्पेसिफिकली। एंड आई रियलाइज के बॉस वो आपका ज्यादा वायरल जाता है compare to you are making a trend sort of a video. जो मैंने थर्टी फर्स्ट का भी वीडियो बनाया था वो भी चला, बट सिर्फ एक दिन के लिए चला क्योंकि थर्टी फर्स्ट का इवेंट था। कल मैंने वैलेंटाइंस डे का डाला, जैसे ही डाला एक घंटे के अंदर उस पर पंद्रह सौ शेयर्स आ गए, नहीं बारह सौ तेरह सौ शेयर्स आ गए। और but I am pretty sure आज वैलेंटाइंस डे है तो आज के दिन वो चलेगा वो रील बहुत अच्छा वाला, बट कल से वो रील चलना बंद हो जाएगा बिकॉज वो इवेंट खत्म हो जाएगा। वही अगर मैं मेरे ये वाले रील की बात करूं जहां पे मैं ये पॉडकास्ट वाला स्पूफ बना रहा हूँ, वो वाला रील एक लंबे समय तक चलेगा because it's a original content और ये कोई टॉपिकल कंटेंट नहीं है। That's where comes my first idea on which you can also make Instagram reels. Start making original content. आप एक मार्केट गैप ढूंढो कि क्या चीज अभी नहीं बन रही है और उस पर सीधा अटैक करो। मैंने क्या किया, बहुत सारे मैंने रील्स देखे जहाँ पे लोग बैठ के ना ऐसे ही फुकट में टाइम पास में एक माइक वाइक लगा के ना बहुत डीप बातें कर रहे हैं, बट एक्चुअली में वो इतनी डीप बातें है नहीं। तो मैंने सोचा यार चलो इसका थोड़ा स्पूफ टाइप कुछ बना ले। एंड uh, मैंने ऐसा ही एक स्पूफ बहुत पहले किसी क्रिएटर के इस पे देखा था, तो मैंने बोला चलो अपन भी खुद का कुछ बना के देखते हैं। अर्ली मॉर्निंग सनराइज और साइकिलिंग जो मेजरली बहुत सारे लोग करते हैं, तो again it was a very relatable thing that I did. तो ये तो एक आइडिया हो गया। अब दूसरा आइडिया बताने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि जितने भी मैं रील्स बनाता हूँ उसके अंदर आप नोटिस करोगे कि फेस, मेरे बाल, मेरा सब कुछ है ना मैं एकदम ऑन पॉइंट रखता हूँ। तो वो इसके लिए होता है क्योंकि because I every month use Mamaearth के प्रोडक्ट्स। तो this month we have with us the Mamaearth honey malai face wash. इस फेस वॉश को मैं हमेशा यूज करता हूँ before I shoot any video, या फिर अगर मैं कहीं पे भी बाहर भी जा रहा हूँ ना मैं इसको यूज करके जाता हूँ, बिकॉज हनी से आपके फेस पे जो ग्लो आता है ना वो एकदम अप्रतिम ग्लो है। एंड प्लस mamaearth के सारे products are natural and chemical free, इसका मतलब आपकी स्किन पे कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। इसी के साथ साथ mamaearth पे आप जब भी कुछ भी ऑर्डर करते हो, they link your order to a tree that they plant और उसका एग्जैक्ट जियो लोकेशन और स्पीशी आपको बता दिया जाएगा। Also let me tell you that Mamaearth is a plastic positive brand. That means ये लोग जितना ज्यादा प्लास्टिक बनाते हैं उससे कई ज्यादा प्लास्टिक है ना रिसाइकल करते हैं। तो आप एनवायरमेंट सोचो किस लेवल तक बचा रहे हो। So if you want to buy anything from Mamaearth, you can buy from Amazon, Purplle, Nykaa, Flipkart and offline stores near you. And if you use my code तो आपको एक मस्त ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा। Now lastly do not forget to check out their iOS and Android application, जिसके ऊपर अगर कोई भी सेल या डिस्काउंट होगा तो उसके बारे में आपको पहले ही पता चल जाएगा। बचत प्रो मैक्स, और हम हैं इंडियंस तो यार बचत करना बहुत जरूरी है।
तो जो पहला आइडिया था वो तो मैंने बताया that you can make relatable funny content जो बहुत सारे लोग शेयर करते हैं। इतना ज़्यादा शेयर होगा उतना ज़्यादा लोग आपको पहचानेंगे, तो ऑटोमेटिकली Instagram का एल्गोरिथम भी बोलेगा कि हाँ भाई ये बंदे का रील्स अच्छा है तो इसको हम वायरल करेंगे। ये जो हंड्रेड टू हंड्रेड के है ये मेरा एक दिन एक मिलियन तक भी जाएगा, जस्ट होपिंग फॉर इट, मैं करूंगा उस पर काम। Anyway now the second idea is कि आप मिनी vlogs अभी भी बना सकते हो। ऐसा नहीं कि मिनी vlogs का पूरा मार्केट खत्म हो गया है, बट अगर आप एक ऐसा मिनी व्लॉग बनाओ जहां पे आप एकदम रैंडमली जस्ट आपका फोन लेके एक डे इन योर लाइफ आप शूट कर रहे हो, बिना किसी मोटिव, बिना किसी you know कुछ थॉट प्रोसेस डाले, बस रैंडमली कुछ भी शूट करके कंपाइल अप कर लिया और वही Instagram पे डाल दिया अच्छा सा म्यूजिक डाल के, that is not going to go viral because अभी वो बहुत लोगों ने बहुत ज्यादा देख लिया। या तो आप अपने फोटोज का कटआउट करके उसको एक वीडियो फॉर्मेट में बनाओ और वो चीज डालो अच्छे से पीछे एक म्यूजिक डाल के, वो काफी लोगों को देखने में मजा आएगा बिकॉज अभी इंडिया में करंटली वो चीज कोई कर नहीं रहा है। या फिर मान लो आप कहीं घूमने जा रहे हो, कोई बहुत ज्यादा एक्सॉटिक लोकेशन है, वहां पे अगर आपने बहुत ज्यादा उस व्यू के बारे में आपने कुछ बातें कर ली या फिर व्यू आपने दिखा दिया एंड थोड़ा बहुत अपना खुद का फेस भी डाला उसके अंदर, enjoying the view and everything, and पीछे एक बहुत ज्यादा ट्रेंडी म्यूजिक डाली, वो चीज आपकी बहुत ज्यादा वायरल जाएगी फॉर श्योर। या फिर अगर आप एक वॉइस ओवर वाला मिनी व्लॉग बना रहे हो, चलेगा ही चलेगा अगर उसमें ज्यादा बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है। बिकॉज मेरे एक बहुत ज्यादा नजदीकी फेलो क्रिएटर है नवीन भाई, उन्होंने रिसेंटली काला घोड़ा आर्ट्स फेस्टिवल का एक रील डाला था जो रातों रात हंड्रेड टू हंड्रेड के पे पहुंच गया था बिकॉज तीन साल के बाद काला घोड़ा आर्ट्स फेस्टिवल मुंबई में आ रहा है, तो ऑलरेडी लोगों के दिमाग में एक वो हाइप बनी हुई थी कि यार जाना है जाना है, और उन्होंने पहले ही दिन जाके आधे दिन के अंदर उन्होंने वो रील डाल दी। तो he was probably one of the first creators जिसने ऐसा किया। Plus he added a lot of voice over in it rather than just you know shooting and uploading it. तो आप अगर ये सारी चीजें करो तो आपका मिनी व्लॉग भी पक्का पक्का वायरल जाएगा। तो बात करना शुरू करो एंड टेल अ स्टोरी। जितनी ज्यादा स्टोरीज आप बताओगे ना उतना लोग आपको देखेंगे, उतना लोग आपसे रिलेट कर पाएंगे। Yes, these were some of the ideas that you can work upon, and if you like this video like share subscribe जो आपको करना आप कर सकते हैं। अपन मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक साइनिंग ऑफ Foot Prints, शुक्रिया। और जो अगला वीडियो है इज गोइंग टू बी ये माइक का इन डेप्थ रिव्यू। क्या माइक है भाई, मजा आ गया।